कमपनी है जिसके 60 research products थे उसमें मैं 10 साल रहा और उसका topper रहा करता था तब मेरे दिमाग में आया कि हम क्यों विदेशी कमपनियों में काम करते हैं भारत की कमपनी क्यों नहीं हो सकती तब हमने morepen laboratories नाम की एक कमपनी zero से लगाई और आप सब ने उसका नाम सुना होगा पूरे रुपे का शेर साड़े बारा सो तक है उसके बाद कि टाबर के मानिक से बात हुए तो डाबर के दो डिवीजन में ने पूरे भारत में लॉंच की है और उसके बाद आधर निया नरेन मोदी जी के हां मुझे आयूस के ही विभाग में प्रदानमंत्री जन औस दी परियोज मैं आपको एक बाद बता हूं कि डॉक्टर पता नहीं कब MBBS MD करके आता है वो जब पढ़के आया तब वो दवाई नहीं थी और जब पीच में वो दवाई आती है तो उसको हमें पूरा डिटेल बताना पड़ता है किसके क्या साइट इफेक्ट है कितना डोस देना है कैसे अब इत्वाक की बात है कि 5 जनवरी को महिला आयो कि अध्यक्षा के साथ हमारी मीटिंग थी पूरा में मुझे मेरे मित्र लेके गए बाइकार गए हम मीटिंग उनके साथ हो गई दूसरी मीटिंग चल रही थी अचानक मेरे को फिर्दे में दर्थ होना शुरू हो गया और दीरे दीरे वो इतना बढ़ गया में थोड़ी दवाई बाहर से जाके ले ली बाहर मेडिकल स्टोर पर लेकिन हालत ही हो गई कि मैं बेहोस हो कि गिल पढ़ा दर्थ पढ़ा रहा था पुरी तरह से वो लोग इत्फाकन जिसके साथ मीटिंग चल रही थी वो मेडिकल चल दी रही और मैं मरने की कगार पे था अल्मोस्त मर चुका था लेकिन मुझे वहां जिंदा उपर वाले ने रखना था मैं आ गया मुझे डॉक्टर्स ने का था चार-पांच मीने लगेंगे नॉर्मल हो नहीं और आपको इंजियोप्लास्ति मीडियेट करा ली मैं घर प वह एक महिला को लेके आए उनका नाम था यही पे वह मैं बताऊंगा आपको तो मेरे घर पे उन्हों ने आके मुझे इसके बारे में बताना सुनिक है इस प्रोड़क के बारे में अब मैं कैसे इसको ले रहा था क्योंकि हर एक जना उसको मैं करके समझता है गयी मेरे को क्योंकि scientifically इसमें कोई कमी निकाली भी सकते हैं परन्तु मैं यहां से accept निकर पा रहा था और वो मेरे को जबरदस्ती की नहीं सारी है लेना पड़ेगा वो प्रोड़क मुझे दिया गया यह पूरा से मैंने ले लिया और दो दिन वो घर में पढ़ा रहा प्रोड़क पर जै लिया है छे फर्वरी को और मैं यहां पर 17 फर्वरी को दोड़ता हुआ आया क्योंकि इन 10 दिनों में मेरे अंदर परिवर्तन आया वो मैं आपको बता नहीं सकता कि मेरे अंदर क्या परिवर्तन आ गया जो आदमी मौत की कलार पे हो और वो भी पार्मा इंडस्ट्री में र हर राजय में मुख्यमंत्रियों ने मेरा सम्मान किया है मेरे को हमारे राज जो नैशनल गौर्मेंट है उदर के प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने मेरे को सम्माने किया मेरे कार्यों की वज़े से तो मैं इसमें मास्टर था लेकिन मैं मास्टर भी एक बार को समझने में गलती कर मैं इस उत्रेश्य से करूँगा कि मेरे साथियों की हैल्थ मेरे जितने मित्रगण हैं रिष्टेदार हैं उनके परिवार में कोई भी बिमार को तो उसको किस तरीके से बचाया जा सकता है अगर आप स्वस्थ हो तो बिमारियों को कैसे दूर रखा जा सकता है यह यह बायो टोरियम जो है यह एक ऐसा मिरेकल कर गई है कि पहली बार भारत का एक मेक इन इंडिया प्रोड़क्ट आज विश्व में धमा के मचाने जा रहा है मेरा निवेदन है कि इसको आप भी इस उद्देश्टे से मत करिए कि पैसा कमाना है अरे यह तो इससे बड़ी समाज सेवा पोई नहीं है अगर हम जाकर के इसके बारे में लोगों को बताते हैं और उधारन प्रस्तुत करते हैं और उनने भी यूज़ कर लिया तो हम बाकी लोगों के स्वात का भी ध्यान रख रहे हैं यह सबसे बड़ा नेक कार है और आपके अकाउंट में पैसे आते जाते हैं मैं तो विश्वास भी कर रहा हूं मैंने 17 तारिफ को यह चीज स्टार्ट की है और आज आप देखिए कितना बेबी बाई दिन हुए हैं और मेरे अकाउंट में धम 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 पता नहीं कहांसे टपक रहे हैं और मेरे घर पे मैं रोजाना मीटिंग कर रहा हूं इसके लिए मैं चाहता हूं कि यह चीज जादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे हमारे बीच में कई लोग ऐसे हैं जिनके कम्यूनिकेशन बहुत अच्छे हैं आईए ग्रुप बनाईए और वो जो कम्यूनिकेशन अगर एक बार किसी ने यूज कर लिया मेरे जैसा आत्मी जो कभी किसी की नहीं सुनता था और बड़ी में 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 रहता था कि साथ मैं तो इस फिल्ड का पता नहीं क्या हूं लेकिन जब मैंने इस प्रोड़क्त का वो मिरेकल देखा आई वस रियली एस्टोनिस्ट और इस इस तर्फिंग विच्वी आर लुकिंग फॉर्ड लेट उस और आज मैं सलूट करता हूं हमारे डॉक्टर सागर जोशी जी के लिए जिन्हों ने इतनी मैत्वा कांशा भरी हुई चीज को और इतने उतेश्य फून चीज को आगे लाके रख दिया है जिसमें हमारे को बाक है ज़शो का बड़र आपिवाइ जी के लिए का बेकत तरवादि जी को बाके लिए कोड़िकराने जी को और आपिए मारे तरव करता है कि विए को और आपिए जीज को